Hello everyone, welcome back to my channel RIZWANA ASHIF और मैं हूँ रिजवाना, आपकी दोस्त एंड आपकी होप। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो विंटर आ चुके हैं, जी हाँ गाइस, सर्दियाँ आ चुकी हैं और सर्दियों में अपनी स्किन की केयर करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बहुत ज़्यादा दुखदाई हो जाता है। तो don't worry, here I am. आज मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज़्यादा ईजी वे में आपको बताऊंगी कि आप अपनी स्किन की केयर कैसे कर सकते हैं। ठीक है जी, तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में सिर्फ और सिर्फ तीन मैजिकल इंग्रेडिएंट्स के साथ मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने फेस के ओपन पोर्स की प्रॉब्लम को, बम्प्स को, छोटे-छोटे दानों को कैसे दूर कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपनी स्किन के जो रोम क्षेत्र हैं, अपनी स्किन के अंदर जो बहुत ज़्यादा ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है उसे कैसे ख़त्म कर सकते हैं, पिंपल एक्ने की दिक्कत को, झाइयों की झुर्रियों की प्रॉब्लम को कैसे दूर कर सकते हैं। मैंने अपने चैनल पर बहुत अमेजिंग अमेजिंग वीडियोस आपके साथ शेयर की हुई हैं। ठीक है, तो आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा गज़ब की होने वाली है, क्योंकि पैसा आपका वेस्ट नहीं होना, टाइम आपका बिल्कुल नहीं लगेगा और रिज़ल्ट आपको अमेजिंग मिलेगा। इसके अलावा मैंने अपने चैनल पर बहुत सारे D I Y anti ageing mask, cream, सर्दियों में आप चेहरे की देखभाल कैसे करें, सर्दियों में चेहरा काला ना पड़े इसके लिए आप कैसे क्या पैक बनाएं, कैसे बनाएं, कौन सी स्किन के लिए कौन सा स्किन, कौन सी स्किन के लिए कैसा स्किन टाइप फेस पैक आप बना सकते हैं, कौन सी दिक्कत के लिए, कौन सी प्रॉब्लम के लिए। तो मैंने बहुत सारे वीडियोस अपने चैनल पर पोस्ट किए हैं, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो let's check out my playlist, आप लोग चेक कर सकते हैं। तो इसमें, इस वीडियो में मैंने बहुत गज़ब के इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं अपनी इस रेमेडी को बनाना और अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको रेमेडी कैसे बनानी है। तो ये जो रेमेडी है बहुत ही अमेजिंग है, इसमें मैंने बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं, प्लस बहुत ही ज़्यादा ईजी टू आपको मिल जाएंगे बहुत ईजीली, अपने घर में ही, आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले मैंने अपनी इस रेमेडी को बनाने के लिए इस्तेमाल किया है दही। तो दही जो है यहाँ पर मैं, आप देख सकते हैं मैंने थोड़े गाढ़े दही का इस्तेमाल किया है। लाइक दही जो है, दही के अंदर लैक्टिक एसिड पाया जाता है जो हमारी स्किन को स्मूथ, सफल, सॉफ्ट प्लस मॉइस्चराइज करता है, बहुत ही अच्छा ग्लो प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ हमारी स्किन से blackheads, whiteheads की प्रॉब्लम को दूर करता है और इसके अलावा हमारी स्किन में pigmentation की प्रॉब्लम, झाइयों की दिक्कत, झुर्रियों की दिक्कत, सभी तरह की प्रॉब्लम्स को ये दूर करता है, सभी तरह की प्रॉब्लम से ये फाइट करता है। लाइक दही जो है बहुत अमेजिंग इंग्रेडिएंट है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ ग्रीन टी। तो आ, बिल्कुल भी घबराने वाली बात नहीं है गाइस, आप किसी भी ब्रांड का ग्रीन टी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपके पास ग्रीन टी नहीं है, अगर ग्रीन टी है तो दी बेस्ट है, इसके अच्छा कुछ नहीं है। लेकिन अगर ग्रीन टी नहीं है तो बिल्कुल घबराने वाली बात नहीं है, सोचने वाली बात नहीं है, टेंशन बिल्कुल मत लेना। चाय पत्ती लेनी है आपने, उसे दरदरा पीसना है और चाय पत्ती का थोड़ा सा पाउडर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर ग्रीन टी है तो इससे बढ़िया तो कुछ भी नहीं है। Like green tea anti ageing properties से भरपूर होती है। एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ के साथ साथ इसके अंदर ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन करती है, स्क्रब करती है और इसके अंदर ऐसी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं लाइक आपकी स्किन को दस गुना ज़्यादा एज लेस कर सकती है। तो ग्रीन टी अगर है तो दी बेस्ट है, अगर नहीं है तो उसके बाद आप चाय पत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नहीं तो आप सिर्फ दो जो तीन इंग्रेडिएंट्स मैंने इस वीडियो में ऐड किए हैं इस रेमेडी को बनाने के लिए इस्तेमाल किए हैं, तो आप सिर्फ दो इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। ग्रीन टी अगर चाय पत्ती नहीं ऐड करना चाहते तो कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पर तीसरा इंग्रेडिएंट्स बहुत ही ज़्यादा गज़ब का है क्योंकि यहाँ पर मैंने इस्तेमाल की है मसूर की दाल। आप देख सकते हैं बहुत इजीली आपको आपकी किचन में मिल जाएगी। आप बोलेंगे अब आप मसूर की दाल का पाउडर कैसे बनाएं, तो एक मुट्ठी मुट्ठी मसूर की दाल दाल आपने लेनी है और उसे मिक्सिंग जार में डाल के अच्छे से ग्राइंड करना है, उसका एक अच्छा सा पाउडर बनाना है। थोड़ा दरदरा रहने दीजिए क्योंकि हमें स्क्रबिंग करनी है इसके साथ, ठीक है। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है। उसके बाद आप इसे छान सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा हार्श वाले इसके पार्टिकल्स नहीं चाहिए तो, ठीक है जी। यहाँ पर अच्छे से तीनों चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया है। तीनों ही चीज़ें बहुत ज़बरदस्त हमारी स्किन को, मसूर की दाल जो है ना, मसूर की दाल हमारी स्किन को इंस्टेंट ब्राइटनिंग करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। साथ ही साथ हमारी स्किन के अंदर pigmentation की प्रॉब्लम को दूर करती है, झाइयों झुर्रियों की प्रॉब्लम को दूर करती है, हमारी स्किन स्किन को एक से दो शेड लाइट करने की ये ताकत रखती है। अब आपने इसे बनाना सीख लिया, बहुत इजी वे में मैंने आपको बता दिया कैसे बनाना है। अब आपने कैसे इसे अप्लाई करना है वो आप ध्यान से देखिए। आपने लेना है दही और दही लेकर आपने अपने फेस पर, पूरे फेस पर अच्छे से करनी है मसाज। आप देख सकते हैं लाइक एक से दो मिनट आपको मसाज करनी है। मसाज करने के दौरान आप अपवर्ड डायरेक्शन में मसाज करेंगे, ठीक है, अपने फेस पर। कभी भी आप कोई भी फेस मसाज करते हैं तो नीचे के डायरेक्शन में मत किया कीजिए, अपवर्ड डायरेक्शन में किया कीजिए। इससे आपकी स्किन और भी ज़्यादा टाइट और यंगर होती है, शाइन प्रोवाइड करती है दही हमारी स्किन के अंदर और उसके साथ साथ ग्लो जो खो जाता है सर्दियों में वो बरकरार रखती है। दही का आप इस्तेमाल कीजिए। फेस के साथ साथ आप अपने खाने के रूटीन में भी अगर दही को ले आएंगे तो अंदर से भी इंटरनली आप खूबसूरती अपने आप में देखेंगे। अब आपने इस दही को रिमूव कर देना है किसी भी कॉटन के हैंकी के साथ या फिर नॉर्मल वाटर के साथ आप वॉश कर सकते हैं। और that's it, आपने फिर अपना फाइनल स्टेप करना है जो कि है स्क्रबिंग। तो स्क्रबिंग करनी है आपने, आप देख सकते हैं सारी चीज़ों को अच्छे से आपने कर लिया है मिक्स। और मिक्स करने के बाद अब आपने अपने फेस पर इसे अप्लाई करना है और अपने अपने फेस पर हल्के हाथों से तीन से चार मिनट मसाज करनी है। स्क्रबिंग बहुत ज़्यादा अमेजिंग होती है हमारी स्किन के लिए। हमारी स्किन को एक्सफोलिएशन की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि हमारी स्किन पर धूल मिट्टी की पॉल्यूशन की जो लेयर जम जाती है एक्सफोलिएशन से ये रिमूव होती है। साथ ही साथ blackheads और whiteheads की जो प्रॉब्लम होती है वो भी दूर होती है। हमारी स्किन अंदर से ग्लो करती है, डस्ट पॉल्यूशन निकल जाता है और तीनों चीज़ें ही बेस्ट लाइक मैजिकल इंग्रेडिएंट्स मैंने इसके अंदर ऐड की हैं जो आपकी स्किन को स्मूथ, सफल, सॉफ्ट बनाने के साथ साथ आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोई भी बना देंगे। तो आप देख सकते हैं मेरे हाथ, दोनों हाथों में फ़र्क, एक जो मैंने जिस हाथ पर काम किया है वो कितना ज़्यादा रेडिएंट, कितना ज़्यादा ग्लोई लग रहा है और दूसरा हाथ पर बिल्कुल जान, बिल्कुल शान नहीं बची है। तो इसी तरह आपके चेहरे पर भी ये ग्लो बरकरार रहेगा। आप वीडियो पूरा देख लिया आपने, पैक बनाने का तरीका, लगाने का तरीका, रिमूव करने का तरीका आपको पता चल गया है, ठीक है। अब आपने इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर अगर आप नहीं हो तो सब्सक्राइब करना है, ठीक है जी। और साथ में एक बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कर लेना। तो अभी के लिए चलती हूँ फ़िलहाल, आप लोगों से मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और मज़ेदार लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।